बहुत समय पहले चमपक्वन जंगल में भूरी चुडिया अपनी इमा टुनटुनी चुडिया और अपने पिता बंटी कभूतर के साथ रहती थी बूरी चुडिया के माता पिता उससे बहुत प्यार करते थे एक दिन टुन्टुनी चुडिया बिमार पड़ जाती है और उसे अपनी बेटी की चिंता सताने लगती है ऐसे में एक दिन टुन्टुनी चुडिया बैठी धूप सेक रही थी तब ही वो देखती है कि पडोस में रहने वाले चिंकी चुडिया की सौतेली मा उसे धक्के देकर गोसले से बहार निकाल देती है ये सब देखकर टुंटुनी चुडिया बहुत डर जाती है और वो सोचने लगती है अगर में मर गई तो मेरी बेटी का क्या होगा अगर बंटी कबुतर ने दूसरी शादी कर ली तो सौतेली मा मेरी बेटी को इसी तरह घर से पहार निकाल देगी जब शाम को बंटी कबुतर घर लोटता है तो टुंटुनी उससे कहती है सुनो जी अगर मैं मर गई तो तुम दूसरी शादी मत करना वर्णा सोतेली मा मेरी बेटी पर बहुत अत्याचार करेगी ये सुन कर बंटी कबूतर से समझाते हुए कहता है तुन्टुनी शडिया मरे तुमारे दुश्मन तुम ये कैसी बाते कर रहे हो तुम्हे कुछ नहीं होगा तुम जल्दे ही ठीक हो जाओगी नहीं तुम्हे आज मुझसे ये बादा करना ही होगा कि मेरे मरने के बाद तुम कभी दूसरी शादी नहीं करोगे टुन्टुनी मैं तुमसे बादा करता हूँ कि मैं कोई दूसरी शादी नहीं करूँगा कुछ दिन इसी तरह बुजर जाते है टुन्टुनी की हालत दिन पर दिन बिगडती जा रही थी और एक दिन वो मर जाती है धूरी चड़ी अपनी मा से लिपट कर रोने लगती है अपनी बेटी को रोता देखकर बंटी कबूतर उसे चुप कर आता है बेटी तेरी मा बहुत अच्छी थी इसलिए भगवान ने उसे अपने पास बोला लिया अप बंटी कबूतर अपनी बेटी का ध्यान रखता था और फिर काम पर चला जाता था एक दिन उसके घर कालू कववा आता है और उससे कहता है तुम कब तक भाबी के गम में इस तरह डूबे रहोगे? मेरी मानो तो तुम दूसरी शादी कर लो पूरी अभी बहुत छोटी है उससे मा की जरूरत है कालू कवव बंटी कबूतर को बहुत समझाता है ना चाते हुए भी बंटी कबूतर कालू कववी की बात माल लेता है और वो टूनी चडिया से शादी कर लेता है टूनी चडिया शकल से बहुती भोली थी वास्तव में वो बहुती निर्दई थी टूनी चडिया बंटी कबूतर के सामने भूरी चडिया से बहुत प्यार करती लेकिन उसकी काम पर जाते ही वो भूरी चडिया प्रत्यचार करना शुरू कर देती थी एक दिन वो भूरी चुडिया से कहती है अरियो महरानी चल उठाइए ज़ाडू और कम्रे में ज़ाडू लगा फिर आकर मेरे पैर दबा और खबरदार अगर तून अपने बाप से कुछ कहा तो मैं तेरी बोटी बोटी काट कर चील को खिला दूँगी तेरे बाप को पता भी नहीं चलेगा अपनी सौतेली मा की बास सुन कर भूरी चुडिया बहुत डर जाती है वो अपने पिता से कुछ नहीं कहती एक दिन बोरी चुडिया की तव्यत कुछ खराब थी जब टूनी चुडिया उससे काम करने को कहती है तब बोरी चुडिया मना कर देती है मा आज मेरी बहुत दवियत खराब है इसलिए मैं घर का काम नहीं कर पाऊंगी मुझे बहुत कमसोरी महसूस हो रही है आज अब घर का काम कर लीजिये बोरी चुडिया की बाते सुनकर टूनी चुडिया गुसा हो जाती है और गुसे में उसे पीटने लगती है और उसे घोसली से बाहर धत्का देहकर निकाल देती है उसी समय बंटी कबूतर किसी काम से वापस अपने घर आ रहा था जब वो टूनी चुडिया की ये हरकत तुम अभी और इसी वक्त मेरे घौसले से बाहर निकल जाओ ये सुन कर तूनी चडिया बंटी कबूतर से माफी मांगने लगती है बंटी मुझे माफ कर दो ये भूरी बहुत ही ज्यादा बत्तमीज है तुम तो जानते हो ना मैं तुमसे और भूरी से कितना प्यार करती हूँ तुम ही मुझे बताओ मैं अपनी बेटी को नुकसान पहुचा सकती हूँ क्या वो तूनी चडिया को माफ नहीं करता और उसे घौसले से भगा देता है फिर बंटी कबूतर अपनी बेटी बूरी चडिया के साथ खुशी खुशी रहने लगता है एक जंगल में टुन टुनी नाम की गरीब चडिया रहती थी वो मिट्टी की खिलोने बना कर जंगल में पक्षियों को बेचा करती थी लेकिन उसकी खिलोने ज्यादा अच्छे नहीं होते थे एक दिन वो टोकरी में खिलोने बना कर जंगल में बेचने के लिए जाती है खिलोने ले लो, खिलोने मिट्टी की खिलोने ले लो हाती गोड़ा चिड़ी और बंदर ले लो, खिलोने संदर संदर ले लो तबी बबली कबुतरी अपनी बेटी के साथ वहाँ पर आती है मुझे मिट्टी को खिलोना दिलवा दो ना, कितने अच्छी है नहीं बेटा, कितने बेकार खिलोने हैं, मैं तुझे आगे से अच्छा वाला खिलोना दिलवा दूँगी बबली बेहन लेलो न खिलोना में सस्टे दाम में दूंगी लेकिन बबली कबुतरी मूँ बनाकर वहाँ से चली जाती है अब सुवा से रात हो जाती है सुभा से शाम हो गई है एक भी खिलोना नहीं बिगा और मैं गुर वापस भी नहीं जा सकती तीन दिनों से खाना नहीं खाया है मैंने आज तो भूका सोना पड़ेगा तब उसके पास में एक कालू कवी की दुकान थी वो टुन्टुनी से कहता है क्या हुआ टुन्टुनी बहन आज फिर तुमारे खिलोने नहीं बिके मेरा तुमारी मनद करने का बहुत मन करता है पर मैं मजबूर हूँ मेरे बीवी बच्चे है इन पैसों में उनका ही पूरा नहीं हो पाता है कोई नहीं कालू भाया आपने मेरे बारी में सोचा यही काफी है मेरे लिए यह कहकर तुन्टुनी अपने घर जाने लगती है तभी उसे जंगल में पीछे से अजीब सी आवाजे सुनाई देती है यह सुन कर तुन्टुनी डड़ जाती है तुन्टुनी बेटो इधर आओ तुन्टुनी इधर आओ मेरे पास जैसे ही टुन टुनी चडिया पीछे मुडती है वो वहाँ पर एक बोड़ी सी टुनी चडिया को बैठा हुआ देखती है आप कौन है यहाँ पर क्या कर रही है बेटा मेरा नाम टूनी है मैं पास वाले जंगल में रहती थी वहाँ मेरा घर जल गया अम मैं अकेली हूँ क्या मैं तुम्हारे साथ रह सकती हूँ मा जी मैं आपको अपने साथ तो ले जाऊंगी लेकिन मेरे पास कुछ खाने के लाले है मैं आपको क्या किलाऊंगी लेकिन फिर भी आप मेरी सर्च चल सकती है यहां अकेला जंगल में रुखना टीक नहीं होगा तुन टुनी टुनी को अपने साथ अपने घर ले जाती है बेटा मुझे बहुत तेज भूख लग रही है ज़रा कुछ खाने के लिए बना देती हूँ देखती हूँ किचन में कुछ मिल जाए पर मेरी किचन में कुछ भी नहीं है में कुछ दो दिन से भूखी हूँ माजी फिर भी टुनी चुड्या की आत्मा किचन में जाती है और अपने असली रूप में आ जाती है और जादू से टारे डिपे खाने से भढ़ देती है बेटा देखू तुम्हारे किचन में तो बहुत सारा समान रखा है तुन्टुनी ये देखकर हैरान हो जाती है लेकिन वो भूप की वज़ा से ज्यादा ध्यान नहीं देती और खाना खाकर सो जाती है तबी रात में टूनी चड़िया की आत्मा घर से बहार निकलती है और अपनी जादू से आंगन में पड़ी मिट्टी से तुन्टुनी के लिए सारे खिलोने बना देती है वो एक अच्छी चड़िया की आत्मा थी अगली सुभा मा जी ये देखिये कितने सुंदर खिलोने है ये आप भी बनाई है हाँ बेटा मेरे पती को भी मिट्टी के खिलोने बनाने का शौक था उन्होंने ही मुझे ये बनाना सिखाया है अब टुन्टुनी चड़िया वो खिलोने लेकर बेशने के लिए बजार जाती है थोड़ी ही देर में वो सारे खिलोने बिख जाते है ये देखकर कालू कववा उससे जल्ले लगता है अब वो रात में टुन्टुनी की घड़ जाता है अगले दिन वो जंगल की पक्षी और जादु गण्णी के साथ तुन्टुनी की घड़ आता है अरे तुन्टुनी बाहर निकलो घर से बाहर आओ क्या हुआ है भाईया आप इतना चिला क्यों रही है टून टूनी कल रात कालू कववे में तुम्हारी या एक चड़िया की आदमा को देखा है कहा है उसा घर से बाहर निकालो का चपा रहा है कालू कववा वो औरत बहुत अच्छी है वो कोई चड़िया की आतमा नहीं है माजी बाहर आईये देखी इस अब आपको क्या बोल रही है टूनी चड़िया बाहर आती है जादू गर्णी उससे पूछती है कौन हो तुम यहाँ पर क्या कर रही हो बता तू चड़िया की आतमा है ना मैं जानती हूँ कौन मैं बहुत नहीं मैं तो पास वाले जंगल में रहती हूँ अच्छा अब यह दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा जादू गर्णी टोनी चड़िया की आतमा पर गंगा जल डालने लगती है टोनी चड़िया की आतमा अपनी असली रूप में आ जाती है पास चड़िया की आतमा ने आपने हमेश्या मेरी मदद थी पर आपने मुझे बताया क्यों नहीं बेटा मुझे माफ कर दो मैंने तुमसे सच चुपाया मेरी एक बेटी थी बिल्कुल तुम्हारी जैसी मैं उसे बहुत प्यार कर दे लेकिन बिमारी की वज़ा से उसकी मौथ हो गई उसकी याद में मैंने खुद खुशी कर ली और एक आता की रूप में इधर अधर बुटेकती रही जब उस रात मैंने तुम्हें परिशान देखा तो मुझे अपनी बेटी की याद आगा इसलिए मैं तुम्हारी मदद कर रही थी इसकी अलावर में तुम्हें नुकसान नहीं पहुचाना चाहती थी ये सुन कर सबकी आँखों में से आसु निकलने लगते हैं तुन तुनी रोते हुई कहती है मा आप परिशान मत होए मैं भी आपकी बेटी जैसी हूँ हाँ मेटा मुझे तुम्हारे जुरे में अपनी बेटी मिल गई मुझे बहुर क्या चाहिए मैं चलती हूँ बस तुम ध्यान रखना जब भी तुम्हें मेरी जरुवत होगी मैं तुम्हारी पास में होगी ये कहकर टुनी चुडिया की आत्माँ वहां से चली जाती है एक दिन बंटी खुशी खुशी ओफिस से घर आता है और अपनी पत्नी टुन्टुनी को बुलाता है टुन्टुनी कहा हो तुम जल्दी इदर आओ क्या हुआ बेटा आज तु बड़ा खुश लग रहा है हा मा आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरा आज प्रोमोशन हुआ है मा ये देखो मैं तुमारे लिए शॉल लेकर आया हूँ तभी वहां टुन्टुनी आ जाती है क्या बात ही जी आपने मुझे क्यों बुलाया हाँ टुन्टुनी ये लो मैं तुमारे लिए सोने का हार लेकर आया हूँ ये हार बहुत ही अच्छा लग रहा है हाँ हाँ बेटा इस तरक्की में इसी का तो हाथ है मेरा तो जैसे कुछ है ही नहीं ये लो पकड़ो अपनी घटिया शॉल मुझे नहीं लेना बबली घुस्से में शॉल फैक्ट कर वहां से चली जाती है अगली सुभा जब टुन्टुनी सबकी लिए चाय बना रही होती है तो वहां बबली आ जाती है बहु तू तो बड़ी शातिर निकली तूने मेरे बेटे को अपने कबजे में कर लिया अब वो तेरी हर बात मानता है मैं तो जैसे कुछ हो ही नहीं मा जी आप ये क्या कह रही है मैंने क्या किया है तूने मेरे बेटे को काबू में कर लिया है और कह रही है कि मैंने क्या किया मेरा बेटा कल तेरे लिए इतना महंगा हार लेकर आया और मेरे लिए बस 500 रुपे की शॉल माजी, वो हार आप ले लेजे, मैं क्या करूँ, मैं तो तने महंगे हार पहनती भी नगी रूँ अच्छा, तो अब तू मुझे भीक में देगी, मैं तेरे पर तोड़ दूँगी, तू अपनी अवकात में रहा कर, अब खड़ी खड़ी मेरा मूँ देखेगी, चल अब जा जाके चाय बना तून्टुनी बबली को चाय देती है, बबली चान बूच कर, गर्मा गरम चाय तून्टुनी पे गिरा देती है आँ, माजी, आपने ये क्या किया? तेरे साथ जो मैंने किया, बहुत सही किया इसी तरह कुछ दिन गुजर जाते हैं, एक दिन बबली जंगल से घर आती है तून्टुनी, अरियो तून्टुनी, कहा मर गई, जल्दी से मेरे लिए एक गलास पानी ला अभी लाती हूं, माजी तून्टुनी पानी लाकर अपनी सास को लाकर देती है, तबी अनाज घर में से जलने की बो आती है तून्टुनी भाग कर अनाज घर में जाती है हे भगवानी, क्या हो गया? माजी तो आज मुझे मार ही डालेंगी अरे ये क्या किया तूने, पूरे साल का राशन का तूने सत्या नाश कर दिया, कल मुमी इतना अनाज और चामल जला दिया, पूरे साल भरका तो था, भरी बारिश में चुन-चुन कर इखट्टा किया था, ताकि इस बार की बारिश राम से कट सके, इसकी भरपाई कौन करेग तेरे बाप को कंगाल ना कहूं तो क्या कहूं उसने दो जोड़ी कपरों में तुझे मेरे मत्थे मर दिया मैंने तो सोचा था अपने बेटे की शादी किसी अमीर चड़िया से करूँ भी खेर जा मैं तुझे अभी बताती हूं इतना कहट कर बबली जलतीवी लखडी से टुझे के पर जला देती है आँ माजी आपने क्या कर दिया रात को जब बंटी घर आता है तो वो टुझे जले ओए पर देखकर वो उससे पूछता है टुझे यह क्या हुआ तुमारे पर को ये तुमारा पर कैसे जल गया वो कुछ नहीं जी, किछन में काम करते से मैं चल गया था टुन्टुनी तुम जूट मत बोलो, मैं सब जानता हूँ, ये सब मा का किया दरा है, मैं अभी मा से जाकर पूछता हूँ बंटी गुस्से में बबली की गोसली में जाता है मा, तुमने बहुत अत्याचार कर लिया टुन्टुनी पर, अब मैं और नहीं रह सकता यहाँ पर, मैं टुन्टुनी को लेकर यहाँ से चला जाता हूँ मा, इस भैंकर तुफान में कैसे अपने आपको बचा रही होँगी, मुझे जाकर उन्हें देखना चाहिए बंटी और टुन्टुनी भारी तुफान का सामना करते हुए अपने पुराने घर पहुँचते है वहाँ बबली कबुतरी बारिश में भीग रही थी और आपनी सांसे गिन रही थी मा, तुम्हें क्या हुआ मा? बेटा, मुझे माफ कर दे, बभू, तु भी मुझे माफ कर दे इतना कहते हुए उसकी सांसे वही रुख जाती है उस दन के बाद से टोंटोनी और बंटी अपनी मा के घर में रहने लगते हैं